अस्सलाम वालेकुम future programmers, welcome to our Java series. आज की वीडियो से हम 11 चैप्टर inheritance के बारे में डिस्कस करने वाले हैं और जो जो टॉपिक्स हम कवर करने वाले हैं वो ये फॉलोइंग टॉपिक्स है जो कि हम इस चैप्टर के अंदर कवर करने वाले हैं, ठीक है। तो सबसे पहले हम क्या पढ़ेंगे, introduction to inheritance, most important topic है। नोट्स मैंने बनाए हुए हैं, नोट्स का लिंक भी आप लोगों को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। पहले नोट्स करते हैं, देन मैंने VS Code ओपन किया हुआ है, यहाँ से हम थ्योरी पढ़ेंगे, राइट। inheritance को पढ़ते हैं, होता क्या है यार, हम आखिरकार क्यों इस्तेमाल करते हैं जब हमारी ज़िंदगी इतनी अच्छी चल रही है, तो why inheritance. Inheritance in Java is the ability of one class to inherit the properties and behavior of another class. Properties and behavior, इसको गौर से सुनना, ठीक है। इसके बाद inheritance और प्रॉपर्टीज़ और बिहेवियर को एक दफ़ा गौर से इस वर्ड को सुन लेना, ठीक है। ये हम एट्रीब्यूट हमने, ठीक है, इसका जो है ना वो यहाँ से हमने ये एक सैलरी बना के करा है, अभी मैं बताता हूँ। The class that inherit is called the sub class, जो कि क्लास इनहेरिट हुई है ये सब क्लास है। ये हमारी एम्प्लॉय पेरेंट क्लास है जबकि programmer सब क्लास है। And the class is being inherited from the super class, वही मैंने लिखा हुआ है। Inheritance a powerful feature that allow that allow you to reuse code to reduce the amount of code, मतलब कि हमें इतना बड़ा कोड लिखने की, ये तो अभी एक छोटी सी मैंने एग्जांपल दी है, तो आपको इतना बड़ा कोड लिखने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपको सैलरी यूज़ करना है तो यार आप सिंपली इसको इनहेरिट कर लो और बस आप सैलरी के जो है वो वेरिएबल को यूज़ कर सकते हो, ठीक है। To use inherit in Java वो यूज़ एक्सटेंड कीवर्ड। एक्सटेंड जब भी आप इनहेरिट करोगे तो एक्सटेंड कीवर्ड का यूज़ करना है। अब इसी एग्जांपल को हम ले लेते हैं, ठीक है। VS Code में मैंने आ गया हूँ। सबसे पहले आपने क्या करना है, अगर आप मेरा कोर्स कोर्स कंटेंट फॉलो कर रहे हैं तो सबसे पहले यहाँ पर आ जाना है, Java कोर्स वाई टी पे क्लिक करके आपने न्यू फोल्डर पे क्लिक करना है, फोल्डर बना लेना है। फोल्डर बनाने के बाद यहाँ पर हमारे पास 11 चैप्टर वाला आ गया है। इसको करने के बाद यहाँ पर न्यू फाइल लिखनी है। न्यू फाइल के अंदर मैंने इसका नाम लिख दिया inheritance डॉट Java. और मज़े की बात ये कि Java 21 जब रिलीज़ होगी तो उसके अंदर वाइड सिर्फ मेन लिखा हुआ आएगा, इतना बड़ा हमें ये याद करने की ज़रूरत नहीं रहेगी, याद करने की क्या, इतना बड़ा लिखने की भी ज़रूरत नहीं रहेगी। तो सबसे पहले मैं क्या करता हूँ, थोड़ा सा स्पेस बना लेता हूँ ताकि मुझे सेटिस्फिकेशन मिलती रहे। क्लास एम्प्लॉय मैं कर लेता हूँ। अब इसके अंदर एक कैच है, वो कैच लाजमी देखना, टाइम स्टैम्प मैं लगा दूंगा उस कैच के बारे में, तो लाजमी इसको देख लेना। सो सबसे पहले मैं क्या करता हूँ, फ्लोट फ्लोट करके मैंने और उसके बाद सैलरी बना लिया, ठीक है। और सैलरी जैसे कि एम्प्लॉय की है चालीस हज़ार रुपये, ठीक है। और उसके बाद क्लास programmer extend employ, ठीक है, एक्सटेंड का कीवर्ड। अब ये क्या हुआ है ऐसा करने से कि ये वाला जो एट्रीब्यूट है ना, ये हम इसके अंदर यूज़ कर सकते हैं, इस programmer के अंदर हम यूज़ कर सकते हैं। कैसे यूज़ करना है अब अब बताता हूँ। सबसे पहले मैं क्या कर लेता हूँ, एक इंट बोनस करके वेरिएबल बना लेता हूँ और जो एक बोनस होगा दस हज़ार रुपये, ठीक है। अब मैं एक मेथड बनाऊँगा इसको डिस्प्ले करने के लिए, डिस्प करके एक मैं मेथड बनाऊँगा, ठीक है। ये करने के बाद मैं क्या करूँगा, सिसो मैं करूँगा, सॉरी ई ई आर नहीं करना मैंने, पुट्ठे हाथ बहुत ज़्यादा लगते हैं आजकल मेरे। Salary is salary from base from sorry parent class, parent class is, मतलब कि ऊपर वाली हमारे पास कौन सी है, पेरेंट क्लास है, उसके बाद सैलरी को मैं कॉल कर लूँगा, ठीक है। अब नेक्स्ट मैं क्या करूँगा, सिसो अगेन करूँगा और यहाँ पर मैं करूँगा बोनस फ्रॉम बेस क्लास या चाइल्ड क्लास भी आप कह सकते हैं इज़, ठीक है। ये करने के बाद मैं प्लस करूँगा और यहाँ पर मैं बोनस वेरिएबल को कॉल कर लूँगा। अब ये कर लिया है। अब मैंने देखो प्रोग्रामर क्लास को एक्सटेंड कर लिया है ना, मतलब कि मैं सैलरी यहाँ पर यूज़ कर सकता हूँ। तो ऑब्जेक्ट मैं किसका बनाऊँगा, प्रोग्रामर का या एम्प्लॉय का? टाइम स्टैम्प लगा के मुझे बताओ। आई होप कि आप सबने टाइम स्टैम्प लगा लिया होगा। तो प्रोग्रामर का मैं ऑब्जेक्ट बनाऊँगा, ठीक है। प्रोग्रामर पीपी रेफरेंस वेरिएबल बनाया इक्वल टू न्यू प्रोग्रामर, ठीक है। अब मैं क्या करूँगा, पीपी डॉट डिस्प करूँगा, कंट्रोल एस से मैं इसको सेव करूँगा। देखो सैलरी फ्रॉम पेरेंट क्लास ये चालीस हज़ार रुपये आ गया। अब इसके बाद डॉट के बाद एक ज़ीरो क्यों आया है, क्योंकि मैंने फ्लोट यूज़ करा है। अगर मैं डबल यूज़ करता तो दो आते, अगर इंट यूज़ करता तो आता ही ना ज़ीरो, ठीक है। अब ये देखो, एक मैं आप लोगों को चीज़ दिखाता हूँ कि आ, मैंने कहा है ना कि यार एट्रीब्यूट्स हम सब कुछ यूज़ कर सकते हैं। अब ये देखो मैं झूठ बोल रहा था। अब मैं इसको प्राइवेट करूँगा ना तो ये देखो द फील्ड, ये वाली जो फील्ड है वो विजिबल नहीं है, क्योंकि हम आपने एक्सटेंड तो कर ली है, ये इंपॉर्टेंट चीज़ है, आपने क्लास एक्सटेंड कर ली है एम्प्लॉय वाली, लेकिन आप प्राइवेट वेरिएबल को एक्सेस नहीं कर सकते हो, आप प्राइवेट जो है ना वो एट्रीब्यूट्स को एक्सेस नहीं कर सकते हो। जैसे कि यहाँ पर इसने एरर थ्रो कर दिया है, क्योंकि ये आप इसी क्लास के अंदर यूज़ कर सकते हो, आप प्रोग्रामर क्लास के अंदर यूज़ नहीं कर सकते। हाँ अगर इधर आ, क्या नाम है इसका, ये डिफ़ॉल्ट होता, डिफ़ॉल्ट भी आप यूज़ कर सकते हो, कोई इतना बड़ा इशू नहीं है, लेकिन आप प्राइवेट को एक्सेस नहीं कर सकते हो। ये inheritance होती है और ये बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है कि आप एट्रीब्यूट एक्सेस कर रहे हो लेकिन आप प्राइवेट एट्रीब्यूट को एक्सेस नहीं कर सकते हो, ठीक है। अब यार अब मैंने एम्प्लॉय का है, ठीक है, ये हमारी एग्जांपल वन हो गई है, टू भी देख लेते हैं, इन सबको मैं करता हूँ जो कि बहुत ही ट्रेडिशनल एग्जांपल है। एक एनिमल बना लेते हैं, ठीक है। अब एनिमल के अंदर हम कुछ मेथड बना लेते हैं, ठीक है। और एनिमल क्या करते हैं, ईट कर सकते हैं, ठीक है। एक मैंने वो बना लिया है, I can eat, मतलब आई से मुराद मैं नहीं हूँ, सही है ना, इंसान बनो, आ, मैं नहीं हूँ, आई से मुराद एनिमल है, ठीक है, जो कि मैं <laughs> नहीं हूँ। ईट अब मैंने बना लिया, और एनिमल क्या कर सकते हैं, रन कर सकते हैं, ठीक है। आई I know कि अब तुम कहोगे यार कि उड़ भी सकते हैं अक्सर ये वो, अबे तो भाई जब वो ज़मीन पर लैंडिंग करते हैं तब भी तो वो रन करते हैं ना, ठीक है। क्लास एनिमल बनाए, इसके दो मेथड मैंने बना लिए हैं, ठीक है। मेथड बनाने के बाद हमने क्या किया है, एक मैं क्लास बनाऊंगा और यहाँ पर मैं डॉग करके बना लूँगा, एक्सटेंड मैं इसको कर लूँगा एनिमल के साथ। अब मैंने क्या कहा था, ये वाले ये वाले मेथड हम इधर यूज़ कर सकते हैं, अभी पता चल जाएगा, ठीक है। अब इसके अंदर क्या होगा कि सारे मेथड अब डॉग के अंदर आ गए हैं, ठीक है। इसके अंदर आने के बाद डॉग का क्या होता है, पब्लिक वॉइड बार्क, ठीक है। ये करने के बाद इसको मैं करूँगा डॉग कैन बार्क, ठीक है। और उसके बाद बस ठीक है, ये तीन मेथड हमने, जैसे कि एक मेथड हमने इसके अंदर बना लिया है, ठीक है। अब मैं आप लोगों को एक चीज़ दिखाता हूँ, बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है कि एनिमल का जब मैं ऑब्जेक्ट बनाऊंगा ना, A A equal to new animal, तो देखना ए ए के अंदर मुझे ईट शो कर रहा है और ठीक है, और रन शो कर रहा है। ये आप बात ज़रा गौर से सुनना, ईट शो कर रहा है और रन शो कर रहा है, राइट, ठीक है, क्योंकि हमने दो मेथड बनाए। अब मैंने कहा था कि ये वाले मेथड डॉग के अंदर भी आ गए हैं, तो let's see देखते हैं। इसको मैं क्या करता हूँ, ईट ईट के मेथड को कॉल कर लेता हूँ, या इसको एक दफ़ा मैं कमेंट कर देता हूँ, आप लोग कंफ्यूज ना हो जाओ, ठीक है। ऑब्जेक्ट मैंने बना लिया है, dog D D equal to new dog मैं कर लूँगा, राइट। ये करने के बाद मैं क्या करूँगा, डी डी डॉट, अब मैं ईट भी एक्सेस कर सकता हूँ, राइट, ईट वाला मेथड भी मैं इधर से एक्सेस कर सकता हूँ, और यहाँ पर मैं कौन सा मेथड एक्सेस कर सकता हूँ, बार्क वाला मेथड भी मैं एक्सेस कर सकता हूँ। और उसके बाद जो इसका खुद का मैसेज, खुद का वो है, मतलब बार्क है ना इसका, बार्क इसका खुद का है, तो इसको मैं यहाँ से कट आउट करता हूँ और इधर मैं पेस्ट कर देता हूँ। तो ये देखो, अब मैं तीनों मेथड जो है ना वो इसके एक्सेस कर सकता हूँ, और जब मैं इसको रन करूँगा ना, आप देख सकते हो कि मैं तीनों मेथड जो है ना वो मेरे प्रिंट हो गए हैं। इस तरह से हम inheritance की, ये सिंपल inheritance की एग्जांपल है कि एक आप एक आपकी पेरेंट क्लास है, एक आपकी जो है ना उससे आप एक बेस क्लास बना रहे हो। ये अभी हम नेक्स्ट वीडियो में types of inheritance पढ़ेंगे, उसके अंदर मैं आपको मज़ीद इसको एक्सप्लिसिटली बताऊंगा। single inheritance क्या होती है, मल्टी लेवल inheritance क्या होती है, हायरार्किकल inheritance क्या होती है, ये तीनों inheritance के बारे में हम एक्सप्लोर करेंगे। और multiple inheritance क्यों सपोर्ट नहीं करता है Java, करता है लेकिन इंटरफेसेस के थ्रू करता है। ये हम नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे। इससे पहले कि अगर आप लोगों ने प्लेलिस्ट एक्सेस नहीं किया तो यार काइंडली प्लेलिस्ट एक्सेस कर लेना। आजकल व्यूज़ बड़े ही कम आ रहे हैं, जैसे कि पाँच, अठारह अठारह, बड़े कम व्यूज़ आ रहे हैं, तो काइंडली यार इसको एक्सेस करके एक दफ़ा नीचे कमेंट भी लाजमी लाजमी कर दिया करो, मुझे बहुत ही उससे हिम्मत मिलती है ताकि मैं और अच्छी अच्छी वीडियो बनाता रहूँ। अभी मैंने पाइथन का कोर्स भी स्टार्ट करवाना है। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक एंड सब्सक्राइब लाजमी कर देना। And I think it's pretty much in a future programmers and इंशाल्लाह we will met.